हेलो एवरीवन, आज हम लोग ह्यूमन आई के बारे में डिस्कस करेंगे कि ह्यूमन आई क्या होता है और सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से आपका उसका क्या रोल है। जो लोग पहली बार विजिट कर रहे हैं प्लीज़ चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिएगा। देखिए, ह्यूमन आई में हम लोग को कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग पढ़ना है, तो आज हम कंस्ट्रक्शन समझेंगे और वर्किंग भी इसका समझेंगे। देखिए, इसके कंस्ट्रक्शन में मेन जो आपको याद रखना है वो पॉइंट याद रखना है जो आपके सब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से है। ये आईलिड्स कहलाता है, ये जो है आपका ये आईलिड्स कहलाता है, पिपनी जिसको बोलते हैं। और ये जो ब्लैक कलर का दिख रहा है ये एक होल होता है। क्या होता है? होल, छेद होता है, छिद्र होता है, छिद्र होता है जिसको हम प्यूपिल बोलते हैं। ये वाइट कलर का जो दिख रहा है आंख में, इसको स्क्लेरा बोला जाता है। और ये जो बड़ा सा स्पोर्ट सर्कल कलर का दिख रहा है ये आपका कहलाता है आइरिस। ठीक है, आइरिस का काम होता है ब्राइट लाइट और डार्क लाइट को सेंस करना और उसी के अकॉर्डिंग प्यूपिल के साइज को घटाना या बढ़ाना। ठीक है, प्यूपिल क्या होता है? छिद्र होता है जिससे लाइट अंदर जाता है। अब यहाँ पर समझते हैं इसका इंटरनल स्ट्रक्चर के साथ। वाइट कलर वाला क्या हो गया हमारा? स्क्लेरा हो गया। ठीक है, अब यहाँ देखते हैं, हम यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। ये जो आपका दिख रहा है ये सिलियरी बॉडी है, सिलियरी मसल्स भी बोला जाता है। ये अपर पार्ट जो ट्रांसपेरेंट होता है इसको हम कॉर्निया कहते हैं। ये ट्रांसपेरेंट होता है और ट्रांसपेरेंट प्लास्टिक जो होता है जेली लाइक सब्सटेंस कह सकते हैं, उसका वो बना हुआ होता है। कॉर्निया समझ गए आप। आइरिस तो आपने देख ही लिया, यहाँ पे ये जो दिख रहा है ये आइरिस है, ये, ये जो आपको ये वाला जो है ये यहाँ पे आइरिस है। उसके बाद यहाँ पे प्यूपिल्स नहीं है, यहाँ पे होल होता है जिसको प्यूपिल्स बोलते हैं। Sclera, ciliary body, ciliary body, ciliary muscles भी बोला जाता है। ये जो वाइट कलर का है ये स्क्लेरा होता है। और ये आईबॉल जो होता है ऑलमोस्ट 2.5 सेंटीमीटर के आसपास का होता है। और इसमें खासियत, एक खासियत ये होती है कि इसका आईबॉल का साइज बचपन से लेके बुढ़ापे तक, बचपन से लेके 55 तक बदलता नहीं है। जो जिसका आईबॉल बचपन में है वही बुढ़ापे तक रहता है। ये आपका आई लेंस हो गया। ये जेली लाइक सब्सटेंस से बना होता है और ये कन्वेक्स लेंस होता है। तो आंख में कौन सा लेंस होता है? कन्वेक्स। एक क्वेश्चन यहाँ से आता है, कन्वेक्स लेंस किस सब्सटेंस से बना होता है? तो जेली लाइक सब्सटेंस से। अब यहाँ देखिए आपको ये जो आपका है, यहाँ पर जो लिक्विड रहता है उसको एक्वस ह्यूमर बोलते हैं, एक्वस ह्यूमर। और यहीं पे आंसू निकलने का जगह होता है जिससे आंसू निकलता है, एक्वस ह्यूमर के फॉर्म में ही। ये विट्रस ह्यूमर है, ये ट्रांसपेरेंट लिक्विड होता है। उसके बाद ये जो आपका स्पॉट दिख रहा है, ये रेटिना, रेटिना पे ही इमेज बनता है। इमेज कहाँ पे बनता है? रेटिना पे। कैसा इमेज बनता है? तो रियल बनता है और इन्वर्टेड बनता है, ठीक है। ऑप्टिक नर्व समझ गए, ये ऑप्टिक नर्व है, ये आपके माइंड में जाता है और यही हमको इंटरपेरेट कराता है, नर्वस सिस्टम के थ्रू ये काम करता है, ठीक है। तो आइरिस समझ गए, ये ब्लैक कलर का सर्कल है जो कंट्रोल करता है ब्राइटनेस को और डार्कनेस को, और ये प्यूपिल के साइज को बढ़ाता घटाता है सेंस करके। प्यूपिल एक होल है जिसके थ्रू लाइट पास होता है। हमारे आंख के अंदर जो लेंस लगा होता है वो कन्वेक्स लेंस होता है, जेली लाइक सब्सटेंस का बना होता है। कुछ और आपको हम इसका दृश्य दिखलाते हैं। देखिए जैसे यहाँ पे इस वाले फिगर में भी आप देख पा रहे होंगे, अलग-अलग तरीके का है। इस वाले में भी हम आइडिया लेते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। आइरिस समझ गए, किसी का भूरा किसी का काला होता है, प्यूपिल्स होल होता है, ये छिद्र छिद्र होता है। स्क्लेरा वाइट कलर का जो होता है, आईलिड्स आप समझ गए। कॉर्निया जो अपर पार्ट है, ठीक है, लेंस देख रहे हैं यहाँ पे। उसके बाद ये जो है आपका, ये ऑप्टिक नर्व है, ठीक है, जिससे सिग्नल जाता है। इसके बाद ये मसल्स हैं हमारे आँख का मसल्स, लेटरल रेक्टस मसल्स, ठीक है। आई लेंस, आई लेंस के साइज को घटाना बढ़ाना काम जो होता है वो सिलियरी मसल्स का होता है। किसका? सिलियरी मसल्स का। अगर दूर ऑब्जेक्ट होता है तो हमारा आँख का लेंस पतला हो जाता है, और पास ऑब्जेक्ट होता है तो हम हमारे आँख का लेंस मोटा हो जाता है और फोकल लेंथ बढ़, बढ़ा लेता है। अब देखिए नेचुरली हम लोगों का आँख कैसा होता है। ये जो आपको दिख रहा है यही वो पार्ट है जहाँ से आंसू निकलता है। ये जो आपका ऊपर प्लास्टिक जैसा दिख रहा है, प्लास्टिक जैसा, यही आपका कॉर्निया होता है। और ये जो काला काला दिख रहा है, इसके अलावा ये ब्लैक स्पॉट जो है ये आइरिस होता है, ठीक है, आइरिस। और ये सब जो दिख रहा है आपको, ये आपका क्या है, सॉरी ये ब्लैक स्पॉट प्यूपिल हो गया, प्यूपिल, और ये सब क्या हो गया, आइरिस हो गया, आइरिस हो गया। I hope आंख का कंस्ट्रक्शन आपको समझ में आ गया होगा। अब आंख काम कैसे करता है वो समझ लेते हैं। देखिए ह्यूमन आई का जो वर्किंग है, नॉर्मल आंख कैसे देखता है? नॉर्मल आई जैसे ही आपको कैंडल दिख रहा है, कैंडल से बीम ऑफ लाइट आया, आने के बाद कॉर्निया पर सबसे ज़्यादा रिफ्रैक्शन जो होता है वो कॉर्निया पे होता है। रिफ्रैक्शन सबसे ज़्यादा आंख में रिफ्रैक्शन कहाँ पे हुआ? कॉर्निया पे। अब आई लेंस से रे ऑफ लाइट आया, आइरिस के थ्रू, प्यूपिल्स के थ्रू लेंस पे फॉल किया, लेंस उसको कहाँ पे मिलाता है? लेंस उसको भेज देता है रेटिना पे। रेटिना पे रियल इमेज बनता है, रियल इमेज बनता है और इन्वर्टेड बनता है, और ये ऑप्टिक नर्व माइंड को भेज देता है और हमारा, हम उस चीज़ को देख पाते हैं। क्लियर? समझ गए क्या हमारा काम हुआ? कोई भी चीज़ को देखना है तो रोशनी आई हमारे आंख में, और आंख के किस पार्ट में सबसे पहले कॉर्निया से पास करेगा, और मोस्ट बेंडिंग जो रे ऑफ लाइट का होता है वो कॉर्निया पे होता है। कॉर्निया के बाद प्यूपिल्स के थ्रू कहाँ जाएगा? लेंस पे। लेंस उसको कन्वर्ज कराएगा कहाँ पे? रेटिना पे। रेटिना पे रियल और इन्वर्टेड इमेज बनेगा, ऑप्टिक नर्व ले जाएगा। अगर रेटिना से पहले या बाद में इमेज बनता है, रे ऑफ लाइट मिलता है, तो उसी को हम डिफेक्ट ऑफ विजन कहते हैं, दिखता नहीं है। रेटिना पे बनना शर्त है। और एक जगह होता है रेटिना के पास जिसको हम ब्लाइंड स्पॉट कहते हैं। यहाँ पर कुछ वो जगह होता है ब्लाइंड स्पॉट, जहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं दिखता है। क्लियर? क्लियर है? फंक्शन भी समझ में आ गया होगा। नॉर्मल पर्सन मिनिमम डिस्टेंस 25 सेंटीमीटर तक देख सकता है, और नॉर्मल आंख मैक्सिमम डिस्टेंस जो है वो इन्फिनिटी तक देख सकता है। अब उसके अकॉर्डिंग से डिफेक्ट ऑफ विजन होता है, जिसमें चार डिफेक्ट होता है, मायोपिया, हाइपरमेट्रोपिया, प्रेसबायोपिया। वो डिफेक्ट हम लोग अब नेक्स्ट लेक्चर में देखेंगे।